Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 2 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly current affairs, monthly current affairs PDF और हर एक महीने के banking and economic monthly current affairs चाहते हैं तो आप हमारा Current Affairs Funda का जो वन Year मेंबरशिप प्लान है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कमेंट बॉक्स में भी हमने ये लिंक आपको प्रोवाइड करा दिया है। तो टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में मेंबरशिप आपको मिलती है, एक साल के लिए वैलिड रहती है। और अभी यदि आप इसको CAF टेन कोड अप्लाई करेंगे तो टेन परसेंट ऑफ भी आपको इसमें मिलेगा। तो ये स्पेशल ऑफर चल रहा है सीमित समय अवधि के लिए। तो आप यदि हमारा Current Affairs कंटेंट आपको अच्छा लगता है तो आप बाय कर सकते हैं। इसमें जितनी भी हमारी फाइल्स हैं वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। इसमें स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड करा जाते हैं जो हम Daily Current Affairs क्लासेस में अंत में देखते हैं, तो उनकी PDF भी प्रोवाइड कराई जाती है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे PDF कोड संबंधित तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। What is the name of the political party that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu belongs to? Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू किस राजनीतिक दल से संबंधित हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, Shas party, Noam party, Likud party या फिर रिलीजियस जियोनिज्म पार्टी। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कर दीजिए कमेंट बॉक्स में, फिर आगे बढ़ेंगे। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए, इसी नाम से हमारा चैनल है Current Affairs Funda, उस पर भी हम Daily Current Affairs और स्ट्रेटेजी के क्विज डालते रहते हैं। Which state government has signed an agreement with Asian Development Bank amounting to rupees two thousand two hundred seventy five crore to improve power distribution efficiency? किस राज्य सरकार ने बिजली वितरण क्षमता में सुधार के लिए एशियाई विकास बैंक एडीबी के साथ दो हज़ार दो सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है त्रिपुरा। आपको जानना चाहिए कि त्रिपुरा गवर्नमेंट ने एक एग्रीमेंट साइन किया है एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ और ये एग्रीमेंट दो हज़ार दो सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए का है और इस लोन अमाउंट की सहायता से जो त्रिपुरा गवर्नमेंट है वो राज्य में पावर डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी को इम्प्रूव करेगा।
आपको त्रिपुरा के बारे में कुछ जानकारी जाननी चाहिए। कैपिटल अगरतला है, काफ़ी खूबसूरत सिटी है। गवर्नर की बात करें सत्यदेव नारायण है। चीफ मिनिस्टर मानिक शाह हैं। ऑफिशियल लैंग्वेजेस यहाँ की बंगाली, कोकबोरोक और इंग्लिश है। त्रिपुरा की अगर हम बात करें तो ये रेस्ट ऑफ इंडिया यानी कि भारत से एन एच फोर्टी फोर के थ्रू कनेक्टेड है। ये जो एन एच फोर्टी फोर है ये आसाम, मेघालय, नॉर्थ बंगाल, कोलकाता और अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया से होकर गुजरता है। आपको जानना चाहिए त्रिपुरा में फेमस क्या क्या है। उज्जयंता पैलेस और नीर महल, ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण है और स्टडी जीके में पूछे जाते हैं एग्जाम में। उसके बाद है गेदू मियान मॉस्क, फिर है माता त्रिपुरेश्वरी टेम्पल, दुम्बूर लेक, ऊनाकोटी हाल ही में चर्चा में था, करची पूजा ये भी कई बार एसएससी एग्जाम में तो पूछा ही जाता है, गड़िया डांस, होजागिरी डांस बहुत महत्वपूर्ण है ये भी, और बीजू डांस, हाई हक डांस और संगराई डांस, ये सभी महत्वपूर्ण हैं और त्रिपुरा से संबंधित हैं। इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। Which mutual fund has signed an agreement with LIC Mutual Fund to transfer its schemes to the latter? किस म्यूचुअल फंड ने अपनी योजनाओं को हस्तांतरित करने के लिए LIC म्यूचुअल फंड के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है IDBI म्यूचुअल फंड। अच्छा, क्वेश्चन में आप जो लास्ट में वर्ड देख रहे हैं लेटर, इसका मतलब तो आप जानते ही होंगे, पर जो नहीं जानते हैं मैं बता दूं, इसका मतलब होता है जैसे दो एंटिटीज़ की बात कर रहे हैं तो दूसरे वाले की जब बात करते हैं उसको करते हैं लेटर। जैसे यहाँ पर पहले तो लिखा हुआ है mutual fund, which mutual fund, उसके बाद आया है एलआईसी म्यूचुअल फंड, तो लास्ट में लिखा है लेटर, तो इसका मतलब एलआईसी म्यूचुअल फंड की बात करी जा रही है कि it will transfer its schemes to the latter, यानी कि एलआईसी म्यूचुअल फंड को ट्रांसफर करेगा। चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। एक स्कीम ट्रांसफर एग्रीमेंट साइन किया गया है आईडीबीआई म्यूचुअल फंड और एलआईसी म्यूचुअल फंड के बीच में। इसके तहत जो आईडीबीआई म्यूचुअल फंड है ये अपनी जितनी भी स्कीम्स हैं उनको एलआईसी म्यूचुअल फंड को ट्रांसफ़र कर देगा, ताकि जो सेबी म्यूचुअल फंड रेगुलेशंस हैं उनकी जो रेगुलेशन सेवन बी है उसके साथ कंप्लाई कर सके। आपको जानना चाहिए जो म्यूचुअल फंड रूल्स होते हैं उनके अनुसार कोई भी सिंगल प्रमोटर जो मल्टीपल एसेट मैनेजमेंट कंपनीज होते हैं उनमें 10% से ज़्यादा स्टेक ऑन नहीं कर सकता। कौन? Single promoter. अब बात 2019 की है, एलआईसी ने आईडीबीआई बैंक को टुक ओवर किया, उसी के साथ जो एलआईसी है इसके मेजोरिटी स्टेक हो गए एलआईसी म्यूचुअल फंड में भी और आईडीएफसी म्यूचुअल फंड में भी। तो यहाँ पर आपको ये जानना चाहिए कि माफ़ कीजिएगा, आईडीबीआई, हाँ आईडीबीआई की बात कर रहे हैं ना हम, यहाँ पे गलती से हम्म, ये आईडीएफसी लिखा गया है गलती से, ये आईडीबीआई है। तो आईडीबीआई म्यूचुअल फंड और एलआईसी म्यूचुअल फंड, इन दोनों में मेजोरिटी स्टेक इसके हो गए है ना 2019 के बाद से। तो अब एलआईसी के पास दो ऑप्शन थे, या तो इन दोनों म्यूचुअल फंड्स में से किसी एक को सेल कर दे या फिर इन दोनों को मर्ज कर दे। तो इसलिए जो आईडीबीआई म्यूचुअल फंड है ये अपनी स्कीम्स एलआईसी म्यूचुअल फंड में ट्रांसफ़र कर रहा है। Which city emerged as the top religious destination for bookers across India according to Oyo Cultural Traveler 2022 Roundup Report? Oyo Cultural Travel 2022 Roundup Report के अनुसार कौन सा शहर पूरे भारत में बुकर्स के लिए शीर्ष धार्मिक स्थल के रूप में उभरा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी वाराणसी है। बुकर्स मतलब जो बुकिंग कराते हैं, जो घूमने फिरने जाते हैं, चले जानते हैं। देखिए यहाँ पर रिपोर्ट आई है OYO cultural travel 2022 round up report. OYO द्वारा रिपोर्ट जारी की गई है। इसमें बताया गया है कि सबसे most favoured spiritual travel destination region कौन सा रहा भारत में, तो जो नदर्न इंडिया है ये सबसे फेवरेट या, या फिर फेवर्ड स्पिरिचुअल ट्रैवल डेस्टिनेशन रहा है। और इसके बाद फिर सदर्न इंडिया, फिर वेस्टर्न इंडिया और फिर ईस्टर्न इंडिया रहा है, मतलब रीजन रहे हैं। आपको जानना चाहिए अगर हम इसमें भी फिर सिटीज़ की बात करें तो one of the oldest cities in the world Varanasi, ये सबसे टॉप की रिलीजियस डेस्टिनेशन रही है लोगों के लिए इस पूरे साल में 2022 में, मतलब पिछले साल में 2022 में। आपको जानना चाहिए फिर वाराणसी के बाद तिरुपति है, फिर पुरी है, फिर अमृतसर है और फिर हरिद्वार है। लेकिन अगर हम बात करें नॉर्थ जोन की ही केवल, तो वाराणसी पहले पर है, उसके बाद फिर प्रयागराज है, फिर अमृतसर, हरिद्वार, कटरा एंड ऋषिकेश। साथ ही इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि पिलग्रिमेज डेस्टिनेशंस के लिए सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम डिमांड रिसीव हुई है वो अगस्त के महीने में हुई है। पिलग्रिमेज डेस्टिनेशन मतलब जो रिलीजियस डेस्टिनेशन होती हैं। India's unemployment rate in December increased to a 16 month high at what percent from 8% in the previous month. दिसंबर में भारत की बेरोजगारी दर पिछले महीने के 8% से बढ़कर 16 महीने के उच्च स्तर पर पहुंचकर कितने प्रतिशत हो गई है? सही आंसर ऑप्शन बी है 8.30%। तो आपको जानना चाहिए इंडिया का जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है दिसंबर में ये 16 महीने के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है और 8.30% हो गया है, जबकि पिछले महीने आ, मतलब ये तो दिसंबर का है ना, दिसंबर से पहले का जो महीना था नवंबर, उसमें 8% थी। तो ऐसा centre for monitoring Indian economy ने बताया है। साथ ही उन्होंने ये बताया कि अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट रेट ये 10.09% हो गई है दिसंबर में, जबकि नवंबर में 8.96% थी। और जो रूरल अनएम्प्लॉयमेंट रेट है ये 7.44% हो गई है दिसंबर के महीने में, जबकि नवंबर के महीने में ये 7.55% थी।
तो ये रूरल एम्प्लॉयमेंट रेट में तो गिरावट देखने के लिए मिली है, लेकिन जो अर्बन एम्प्लॉयमेंट है इसमें इजाफा हुआ है। आपको जानना चाहिए अनएम्प्लॉयमेंट रेट के बारे में कि जो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस है इसने भी नवंबर में कुछ आंकड़े जारी किए थे। इसने बताया था कि जुलाई से सितंबर तक का जो क्वार्टर है उसमें अनएम्प्लॉयमेंट रेट में डिक्लाइन देखने को मिला है और ये 7.2% रहा है। वहीं इससे पहले का जो क्वार्टर रहा अप्रैल से जून का, उसमें 7.6% अनएम्प्लॉयमेंट रेट था। As a percentage of GDP, what was India's current account deficit during July to September compared to 2.2% in April to June? GDP के प्रतिशत के रूप में जुलाई से सितंबर के दौरान भारत का चालू खाता घाटा अप्रैल से जून में 2.2% की तुलना में कितना रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी 4.4 है। तो चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डेटा की हम बात कर रहे हैं। इन्होंने बताया कि इंडिया का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है ये बढ़ गया है जुलाई से सितंबर के बीच की अगर हम बात करें, और बढ़कर कितना हो गया है, ऑल टाइम हाई चला गया है 36.4 बिलियन यूएस डॉलर। आपको बता दें अप्रैल से जून में जो करंट अकाउंट डेफिसिट थी ये 18.2 बिलियन यूएस डॉलर थी। तो जुलाई से सितंबर के बीच में अब जो 36.4 बिलियन यूएस डॉलर रही है, इसका मतलब डबल हो चुकी है। अप्रैल से जून में जो थी उसका डबल हो चुकी है जुलाई से सितंबर के बीच में, और लगभग 4 गुना हो चुकी है। जो फिस्कल ईयर 22 था 21-22, इसके सेकेंड क्वार्टर में जितनी थी उसका 4 गुना हो चुकी है। आपको बता दें 2022-23 का जो फर्स्ट हाफ रहा इसमें current account deficit 54.5 billion US dollar रही है। अगर हम जीडीपी के परसेंटेज के तौर पर बात करें तो जुलाई सितंबर के बीच में जो करंट अकाउंट डेफिसिट रहा ये 4.4% रहा है, जबकि अप्रैल से जून के बीच में ये 2.2% था। वहीं जुलाई से सितंबर 2021 के बीच ये 1.3% था। अगर हम हाफ ईयर की बात करें सितंबर तक की, अप्रैल से सितंबर तक की, तो जो डेफिसिट है ये 3.3% ऑफ जीडीपी रहा है। आपको बता दें जो प्रीवियस रिकॉर्ड था हाईएस्ट करंट अकाउंट डेफिसिट का, ये 31.77 बिलियन यूएस डॉलर था और ये 2012-13 के थर्ड क्वार्टर में रही थी। तो ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बाकी आपको जानना चाहिए करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है। ये जो money flowing in on export और जो money flowing out on export, इसके बीच में जो अंतर आता है उसे कहते हैं। यानी कि जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज उसकी मात्रा तो कम है, और जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं गुड्स एंड सर्विसेज उसकी मात्रा ज़्यादा है, तो उन दोनों के बीच का जो अंतर है वो करंट अकाउंट डेफिसिट कहलाता है।
Which state won Khelo India Youth Games 2022 men's under 18 qualifiers title? किस राज्य ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 मेंस अंडर 18 क्वालिफायर का खिताब जीता है? सही आंसर ऑप्शन डी मध्य प्रदेश है। आपको जानना चाहिए बात हॉकी की हो रही है। मध्य प्रदेश ने उड़ीसा को 6-5 से हराकर Khelo India Youth Games 2022 men's under 18 qualifiers title जीत लिया है। ये जो कंपटीशन रहा है भुवनेश्वर उड़ीसा में संपन्न हुआ है। हरियाणा इसमें तीसरे नंबर पर रहा है और झारखंड चौथे नंबर पर रहा है। Mangdechhu hydro electric power project funded by India has been handed over to Bhutan's G G, uh, DGPC. What is the capacity of this power project? Bharat द्वारा वित्त पोषित मंगदेशु जल विद्युत परियोजना को भूटान के डीजीपीसी को सौंप दिया गया है। इस बिजली परियोजना की क्षमता क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है 720 मेगावाट। तो जानेगा 720 मेगावाट का मंगदेशु हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट जिसे भारत द्वारा फंड, फंड, फंड किया गया है, ये भूटान के द्रुक ग्रीन पावर कॉर्पोरेशन को सौंप दिया गया है। और इस मौके पर जो भूटान के मिनिस्टर ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स हैं और साथ ही इंडिया के जो एम्बेसडर है भूटान में सुधाकर दलेला, ये नाम महत्वपूर्ण है, ये लोग भी मौजूद रहे। तो ये लाइन मैंने इसलिए ऐड की है ताकि आपको ये मालूम हो चुके कि भूटान में भारत के एम्बेसडर कौन है, Sudhakar Dalela. Which ministry has been entrusted with the responsibility of rolling out national e-Vidhan application in all the legislatures across the country? किस मंत्रालय को देश भर के सभी विधान मंडलों में राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन शुरू करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही answer option D ministry of parliamentary affairs. तो जानिएगा नेशनल ई विधान एप्लीकेशन NEVA ये एक end to end cloud based digital solution है जिसके तहत 39 लेजिस्लेचर्स, जिसमें लोकसभा, राज्यसभा, 31 असेंबलीज और 6 काउंसिल हैं पूरे देश में, साथ साथ जो दोनों हाउसेस हैं पार्लियामेंट के, उनको एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर लाया जा रहा है, उनको इंटरकनेक्ट किया जा रहा है। आपको बता दें ये one nation one application theme पर डेवलप किया जा रहा है इस एप्लीकेशन को। और जो मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स है इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि देश में जितने भी लेजिस्लेचर्स हैं, जितने भी विधानसभाएं हैं या फिर काउंस या फिर काउंसिल्स हैं, उनको एक प्लेटफॉर्म पर लाया जा सके। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि अप्रैल से नवंबर 2022 तक पार्लियामेंट ने 16 बिल्स पास किए हैं। इसमें विंटर सेशन नहीं है, केवल अप्रैल से नवंबर तक की हम बात कर रहे हैं। 16 बिल्स पार्लियामेंट द्वारा पास किए गए हैं और जो विंटर सेशन है इसको एडजर्न कर दिया गया है साइन डाई यानी कि निश्चित काल के लिए। और विंटर सेशन में हमने 9 बिल्स देखे जो पार्लियामेंट द्वारा पास किए गए।
Which company is funding Project Vaani? Project Vaani कौन सी कंपनी फंड कर रही है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है गूगल। देखिए, आपको जानना चाहिए कि आईआईएससी बेंगलोर और आर्ट पार्क यानी कि AI and robotics technology park और गूगल मिलकर ऐसे प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं जिसके पूरा होने के साथ ही ज़्यादातर भारतीय भाषाएं तकनीक के माध्यम से आपस में जुड़ पाएंगी। भारत के लोग दूसरी भारतीय भाषाओं को आसानी से समझ पाएंगे। ऐसी भाषाएं भी जिन्होंने कभी सुना नहीं गया हो, है ना, ऐसी भाषाओं को प्रोजेक्ट वानी के नाम से अब जाना जाएगा। तो देखते हैं प्रोजेक्ट पूरा कब तक होता है। और आपको इस प्रोजेक्ट के बारे में जानना चाहिए कि प्रोजेक्ट वानी के तहत अगले तीन साल में देश के सात सौ तिहत्तर जिलों के लगभग दस लाख लोगों की बातचीत रिकॉर्ड की जाएगी और इस पर काम करने वाली टीम रैंडम गांव कस्बों में जाएगी, किसी भी व्यक्ति को आसपास से एक टॉपिक देकर बोलने के लिए कहेगी। इनकी आवाज़ों को फिर तकनीक के माध्यम से पूरे देश में उपयोग की जाने वाली विविध भाषाओं के साथ मैप किया जाएगा। इस परियोजना में आपको ये जानना चाहिए जो आईएससी और गूगल है लगभग 1.5 लाख आवर्स का ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे, बाद में यह स्थानीय भाषाओं में भी उपलब्ध कराया जाएगा। Small Industries Development Bank of India यानी कि SIDBI announced partnering with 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 which NBFC lender for unsecured loans to MSMEs. भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी कि सिडबी ने एमएसएमईज को अनसिक्योर्ड ऋण के लिए किस एनबीएफसी ऋणदाता के साथ साझेदारी की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है एम्बिट फिनवेस्ट। तो देखिए सिडबी यानी कि Small Industries Development Bank of India, इन्होंने अनाउंस किया है कि हमने non deposit taking non banking financial company lender Ambit Finvest इसके साथ पार्टनरशिप की है ताकि जो एमएसएमईज हैं उनको अनसिक्योर्ड लोन्स प्रोवाइड किया जा सके। सिडबी के बारे में आप जानते हैं, हेडक्वार्टर्स लखनऊ में, स्थापना दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे को हुई थी। Chairman and MD Shiva Subramaniam Raman है। Which is the first ever online OPD consultation service offered by Government of India to citizens? Bharat सरकार द्वारा नागरिकों को दी जाने वाली पहली ऑनलाइन ओपीडी परामर्श सेवा कौन सी है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन सी है यहाँ पर ई संजीवनी। तो आपको जानना चाहिए ये क्वेश्चन क्यों लिया गया है। देखिए ई संजीवनी चर्चा में है, क्यों? ई संजीवनी के थ्रू लगभग आठ करोड़ पचास लाख से ज़्यादा टेली कंसल्टेशंस अब तक कंडक्ट किए जा चुके हैं Ayushman Bharat health and wellness centres पर। तो ये महत्वपूर्ण है। More than eight crore fifty lakh teleconsultations have been conducted at Ayushman Bharat health and wellness centres till now through e Sanjeevani. और इसमें फाइव लीडिंग स्टेट्स कौन कौन से हैं? आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, कर्नाटक, तमिलनाडु, महाराष्ट्र। यहाँ पर सबसे ज़्यादा ये सुविधा दी गई है। ई संजीवनी के बारे में अगर हम बात करें तो ये नेशनल टेलीमेडिसिन सर्विस है इसका उद्देश्य यह है कि आप फिजिकल आपको उपस्थित होने की ज़रूरत नहीं है कंसल्टेशन के लिए, आप डिजिटल प्लेटफॉर्म का यूज़ करके भी अपनी समस्या बता सकते हैं। ये स्कीम साल 2019 में नवंबर के महीने में शुरू की गई थी और Ministry of Health and Family Welfare द्वारा इसको संचालित किया जाता है। आपको जानना चाहिए patients consult with doctors and specialist on a daily basis using this innovative digital medium to seek health services, वही जो मैंने आपको बताया अभी। Which investment advisor has been banned by SEBI from stock market for 3 years? SEBI ने किस निवेश सलाहकार को 3 साल के लिए शेयर बाजार से प्रतिबंधित कर दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, डीसी कैपिटल वेंचर। तो जानिएगा कैपिटल मार्केट्स रेगुलेटर सेबी, इन्होंने डीसी कैपिटल वेंचर्स एंड इसके डायरेक्टर्स को सिक्योरिटी मार्केट से 3 साल के लिए जो है बाहर कर दिया है, क्योंकि इन्होंने रेगुलेटरी नॉर्म्स को वायलेट किया है। डीसी कैपिटल वेंचर की बात करें तो ये एक तो ये रजिस्टर्ड है as a SEBI investment adviser. इसके डायरेक्टर्स ये संजय द्विवेदी, पीयूष कुमार शर्मा, दीपाली शर्मा, अभिषेक तिवारी हैं। तो इन सबको भी जो है यहाँ पर प्रतिबंध कर दिया है 3 साल के लिए। साथ ही सेबी ने कैप्रोइन फाइनेंशियल एडवाइजरी सर्विसेज और इसके पार्टनर्स को भी सिक्योरिटी मार्केट से 3 साल के लिए प्रतिबंधित कर दिया है। Which company will acquire Ford India's manufacturing plant at Sanand, Gujarat for rupees 725.7 crore? कौन सी कंपनी 725.7 करोड़ रुपए में गुजरात के साणंद में फोर्ड इंडिया के विनिर्माण संयंत्र का अधिग्रहण करेगी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही answer option A Tata Motors है। आपको जानना चाहिए टाटा मोटर्स ने कहा है कि फोर्ड इंडिया का जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है साणंद में, इसको ये अपनी सब्सिडरी के थ्रू 10 जनवरी 2023 तक एक्वायर कर लेगी। इस साल, पिछले साल यानी कि 2022 की बात हो रही है, अगस्त के महीने में कंपनी ने अनाउंस किया था कि इसकी जो आर्म है, सब्सिडरी है Tata passenger electric mobility limited, ये फोर्ड इंडिया प्राइवेट लिमिटेड का जो साणंद प्लांट है गुजरात में, इसको 725.7 करोड़ रुपए में एक्वायर करेगी। इसी तरह का एक और करंट अफेयर हम देख लेते हैं कि जे एस डब्ल्यू एनर्जी, इन्होंने 700 मेगावाट का इंड भारत एनर्जी उत्कल इसका एक्वायर कर लिया है 1047 करोड़ रुपीस में। Who assumed command of the Indian Air Force Western Air Command? भारतीय वायुसेना की पश्चिमी वायु कमान की आ, कमान किसने संभाली है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, पंकज मोहन सिन्हा। जानेगा एयर मार्शल पंकज मोहन सिन्हा, तो इन्होंने इंडियन एयरफोर्स की जो वेस्टर्न एयर कमांड है उसका कार्यभार संभाला है। ये एयर मार्शल एस प्रभाकरन को सक्सीड कर रहे हैं। ये 31 दिसंबर 2022 को सुपर एनुएटेड हो चुके हैं, यानी कि रिटायर हो चुके हैं। आपको जानना चाहिए जो वेस्टर्न एयर कमांड है इंडियन एयरफोर्स की, इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है।
The gross GST revenue collected in the month of December 2022 is rupees one lakh forty nine thousand five hundred seven crore. This is for 10th month in a row now that the monthly GST revenues have been more than rupees 1.4 lakh crore mark. 1.4 lakh crore rupees mark. दिसंबर 2022 के महीने में सकल जीएसटी राजस्व एक लाख उनचास हज़ार पाँच सौ सात करोड़ रुपए है। यह लगातार दसवां यह लगातार दसवें महीने से है कि मासिक जीएसटी राजस्व एक दशमलव चार लाख करोड़ रुपए से अधिक रहा है। इस तरह से हमारा सही आंसर ऑप्शन सी बनता है। आपको जानना चाहिए दिसंबर 2022 में जो ग्रोस जीएसटी रेवेन्यू कलेक्शन रहा है एक लाख उनचास हज़ार पाँच सौ सात करोड़ रुपए का रहा है, जिसमें सी जी एस टी के अमाउंट आप देख सकते हैं, एस जी एस टी के अमाउंट और आई जी एस टी के अमाउंट और सेस शामिल है। अमाउंट भी आप देख सकते हैं। और monthly GST revenues 1.4 lakh crore rupees से ज़्यादा रहा है लगातार दसवें महीने में, ये आपको जानना चाहिए। ठीक है, पिछले आ, मतलब इसे मिलाकर पिछले दस महीनों में जो है 1.4 लाख करोड़ रुपीस से ज़्यादा का जीएसटी कलेक्ट किया जा रहा है। टोटल रेवेन्यू की अगर हम बात करें सेंटर और स्टेट्स की सेटलमेंट्स के बाद दिसंबर के महीने में तो तिरसठ हज़ार तीन सौ अस्सी करोड़ रहा है सी जी एस टी और चौंसठ हज़ार चार सौ इक्यावन रहा है एस जी एस टी। आपको जानना चाहिए दिसंबर 2022 के लिए जो रेवेन्यूज़ हैं ये 15% हायर रहे हैं GST revenues in the same month last year, यानी कि दिसंबर 2021 से 15% ज़्यादा रहे हैं। आपको ये भी जानना चाहिए कि जो गुड्स का इम्पोर्ट है इससे जो रेवेन्यू हुआ है वो 8% हायर रहा है और रेवेन्यूज फ्रॉम डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस ये 18% हायर रहा है अगर हम पिछले साल के सेम महीने की बात करें। Reserve Bank of India's trend and progress report, according to Reserve Bank of India's trend and progress report, what percent of Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana accounts had zero balance in August? भारतीय रिजर्व बैंक की ट्रेड एंड प्रोग्रेस रिपोर्ट के अनुसार अगस्त में प्रधानमंत्री जनधन योजना खातों में कितने प्रतिशत जीरो बैलेंस था? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी 8.2%। तो जानेगा प्रधानमंत्री जनधन योजना अकाउंट के बारे में बात हो रही है, इसका जो डिपॉजिट बेस है उसमें इंक्रीज देखने के लिए मिला है अगर हम पिछले आठ सालों की बात करें। इसमें बताया गया है केवल 8.2% ही इस तरह के अकाउंट थे जिनमें जीरो बैलेंस रहा है, अगस्त तक की हम बात कर रहे हैं, ऐसा reserve bank of reserve bank of India की ट्रेंड एंड प्रोग्रेस रिपोर्ट ने बताया है। तो उन्होंने बताया कि दो अगस्त 2022 तक आउट ऑफ टोटल 462.5 मिलियन प्रधानमंत्री जनधन योजना अकाउंट्स 81.2% ऑपरेटिव थे, यानी कि लगभग 76% जो है अप देखने के लिए मिला है 2017 से।
मतलब 81.2% अब अगस्त में है, जबकि 2017 में 76% थे। अच्छा, आपको बताना जानना चाहिए जो ये प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट है इन्हें इनऑपरेटिव कब बताते हैं? जब कस्टमर द्वारा किसी भी तरह की ट्रांजैक्शन नहीं हुई हो दो सालों में। तो कितने सालों में? दो सालों में। अच्छा, ये बताया गया है कि अगस्त 2022 के एंड तक अबाउट 56% ऑफ अकाउंट होल्डर्स ये वीमेन रही हैं और 67% अकाउंट होल्डर्स ये rural and semi urban areas में रहे हैं। जो अकाउंट्स हुए हैं ये rural and semi urban areas में खुले हैं 67%, और वीमेन कितनी रही हैं? 56%। तो ये महत्वपूर्ण है। Which of the following has entered into an agreement with Sumitomo SHIFW Finland for CFBC boilers? निम्नलिखित में किसने CFBC boilers के लिए Sumitomo SHIFW Finland के साथ एक समझौता किया है? सही आंसर ऑप्शन ए है BHEL। तो जानेगा भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, ये इसकी फुल फॉर्म होती है BHEL की। इसने एक एग्रीमेंट साइन किया है Sumitomo SHIFW Finland के साथ, किस लिए? For design, engineering, manufacturing, erection, commissioning and sale of circulating fluidized bed combustion boilers in India and overseas market. तो थोड़ा टेक्निकल टर्म है, केवल आप इतना ही याद रखिएगा कि BHEL ने सुमितोमो के साथ एग्रीमेंट साइन किया है। बाकी BHEL की बात करें तो chairman and managing director Nalin Singhal हैं, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। Who will head the Supreme Court Committee on Accessibility? Accessibility पर सुप्रीम कोर्ट कमेटी का प्रमुख कौन होगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है एस रविंद्र भट्ट। तो जानिएगा chief justice of India D Y Chandrachud, इन्होंने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है, इसका नाम है Supreme Court Committee on Accessibility. इसको हेड कर रहे हैं यहाँ के जज जस्टिस एस रविंद्र भट्ट, और ये एक ऑडिट कंडक्ट करेंगे कि जो कोर्ट की प्रेमाइसेस है क्या ये डिसेबल्ड फ्रेंडली है, जो डिसेबल्ड पीपल है उनके लिए फ्रेंडली है, या फिर किस तरह की इम्प्रूवमेंट यहाँ पर करने की ज़रूरत है, क्या वो फिजिकली इसको सही से एक्सेस कर पा रहे हैं। तो इस कमेटी का जो टास्क है वो यही रहेगा कि जो डिसेबल पीपल हैं, चाहे वो कोर्ट में ही जो एम्प्लॉयज़ हैं, एडवोकेट्स हैं, लिटिगेंट्स हैं, इंटर्न्स हैं, क्या उनके लिए प्रीमाइसेस सक्षम है कि हाँ वे जो हैं स्वतंत्र फील करते हैं, या फिर किसी तरह की अगर उन्हें दिक्कत है तो वो अपनी इस कमेटी की रिपोर्ट में बता सकें। ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम है, आप समझ रहे हैं इस चीज़ को। Which state government announced Nilgiri Tahr project? किस राज्य सरकार ने नीलगिरी तहर परियोजना की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है तमिलनाडु। तो ये जो आप इमेज में देख रहे हैं नीलगिरी तहर है।
तो देखिए, एक first of its kind initiative है ये इंडिया का, तमिलनाडु गवर्नमेंट ने लिया है। इन्होंने कहा है कि हम नीलगिरी तहर प्रोजेक्ट के अनाउंसमेंट कर रहे हैं ताकि तमिलनाडु का ये स्टेट एनिमल है नीलगिरी तहर, इसका हैबिटेट जो ओरिजिनल हैबिटेट है उसको रिस्टोर किया जा सके और इसकी पॉपुलेशन को स्टेबलाइज किया जा सके। तो टीम का जो टास्क रहेगा इस प्रोजेक्ट में, जो टीम बनाई जाएगी उसका टास्क ये रहेगा कि जिस जिस जगह से ये लोकली एक्सटेंड हो चुकी है वहाँ पर फिर से इसको रीइंट्रोड्यूस किया जाए, कैप्टिव ब्रीडिंग लीज की जाए। नीलगिरी तहर की अगर हम बात करें तो ये एक गो, गॉड स्पीसीज होती है जो कि सदर्न इंडिया के माउंटेन्स पर रहती है, खासकर कि तमिलनाडु और केरल में पाई जाती है। और वरायदू लोकली इसका नाम है। और जो wild life protection act of India, इसके शेड्यूल वन में इसको प्रोटेक्टेड किया गया है। Wild life act of India 1972 के शेड्यूल्ड वन में इसका रखा गया है, शेड्यूल वन में रखा गया है। और आईयूसीएन में इसका जो स्टेटस है ये इंडेंजर्ड है। आपको जानना चाहिए इराविकुलम नेशनल पार्क ये अनामलाई हिल्स केरल में है और लार्जेस्ट पॉपुलेशन जो नीलगिरी तहर की है वो अनामलाई इस इरा, इराविकुलम नेशनल पार्क में है। बहुत सुंदर पार्क है, मुझे मौका मिला था इस पार्क में जाने का और मैं मानता हूँ यदि आप कभी जाएँ केरल तो इराविकुलम नेशनल पार्क जरूर जाइएगा, आपको नीलगिरी तहर जो है देखने के लिए मिलेंगी काफ़ी संख्या में और बिल्कुल शांत रहती हैं, आपके साथ चल भी चलती भी हैं, आप चलेंगे इनके पीछे पीछे तो आप फोटोज़ वगैरह भी खिंचवा सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं होती इनके साथ। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चन के आंसर देखेंगे। How many recognised national political parties are there in India? 9. M S Prabhakara, journalist, academic and author, passed away. He was from which state? Karnataka. What is India's rank on the global list of the best cuisines for 2022 according to Taste Atlas? Answer is 5th. Brazilian football icon Pele died at the age of 82. How many times he has won the World Cup? 3. Which country has approved the possible sale of Volcano anti-tank mine-laying systems to Taiwan? US. President Draupadi Murmu inaugurated the Misra Dhatu Nigam uh, White Plate Mill in which state? Answer is Telangana. Hyderabad में इन्होंने किया है इसका inauguration. Which country linked the deaths of 18 children to syrup Doc 1 Max prepared by Noida-based Marion Biotech? Answer is Uzbekistan. Nepal Prime Minister Pushpa Kamal Dahal Prachand has formed an 8-member cabinet with 3 deputy prime ministers. इनके नाम भी आप देख सकते हैं जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं। तो आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, इस तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिएगा। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन हम देखेंगे। Who has been appointed China's new foreign minister? What is the name of India's first tactical quasi-ballistic missile? Pokhara Regional International Airport inaugurated in which country? All India CPI IW for number 2022 remained stationary at.
Which bank opened 100 new branches across in 83 cities and towns in 15 states and union territories? IRDAI to introduce a new distribution channel to increase penetration of insurance policies in rural India. Which ministry launched two key initiatives of ministry, City Finance Rankings 2022 and City Beauty Competition. Name the head of the Catholic Church and sovereign of the Vatican City States from 19 April 2005 to 28 February 2013 who passed away recently. तो इन क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही आप Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर हम आपके लिए क्विजेस लेकर आते हैं, इंपॉर्टेंट PDFs भी शेयर करते हैं, कोई नोटिफिकेशन आता है जॉब से संबंधित वो भी हम आपको यहाँ पर बताते हैं। साथ ही यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्ले, प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.